हालो स्टूडेंट, वेलकम तो सी यार इंटरनेशनल स्पोल ऑन्लाइन क्लासेज, अवे योल बिटा, I hope you all are staying safe at home, जैसे कि बिटा आपको पता है कि आपकी कल लास्ट हो लीडे थी, तो आज से आपका वर्क स्टार्ट हो रहा है, ओन्लाइन क्लासेज जैसे पहले रखती थी, वैसे ही आपकी स्टार्ट हो रही है, अभी तक हमने रीडर के 1-4 चैप्टर कम्प्लीट किये हैं, तोड़े, I am going to start chapter number 5, the chapter name is our national animal, हमारा रास्ट्री है पर्शु, हमारा रास्ट्री है animal कौन सा है, which is our national animal, tiger, हमारा कौन सा है national animal, tiger, तो जो यह chapter है, chapter number 5, आज हम इसको rate करेंगे, page number 23, open यह box, इसमें देखो एक tiger की picture बनी हुई है, और उसी के बारे में आपको बताया गया है, इस chapter में कि हमारा national animal कौन है, tiger, ठीक है, इसको हम start करते है, reading करना, one day Mr. Prakash brought a picture home, brought means क्या होता है, लाना, picture का मैंने आपको पहले ही बताया, क्या होता है मैंने, चित्र या तस्वीर, तो एक दिन Mr. Prakash, एक person का name है, वो क्या लाए, picture लाए, घर पर, it was a picture of, किसकी picture थी वो, tiger की, it was a beautiful picture, बहुत सुन्दर चित picture थी, he hung it on a wall, उन्होंने wall पर, wall मतलब तिवार पर लटकाया, just then, his daughter came into the room, उसी time, उनकी बेटी, daughter means, बेटी, कम रूम में आई, her name was, उसका name क्या था, अंजू, ठीक है, अंजू ने पूछा अपने पापा से, what have you brought daddy, daddy आप क्या लाए हो, daddy ने बोला, I have brought a picture, मैं एक picture लाया हूँ, where is it, कहां आई ये, daddy ने बोला, it is on the wall, the wall पर है, अंजू, it is a beautiful picture, daddy, is it not, क्या ये, पापा ये है, beautiful picture है, क्या नहीं है, daddy ने बोला, yes, it is, हां है, do you know, what animal is there in the picture, ये, कौन सा animal है, ये picture में, तो अंजू ने बोला, जो animal है, वो किस की तरह दिख रहा है, look like a cat, किस की तरह दिख रहा है, cat की तरह, but it is, it is not a cat, उसके डादी ने बोला, ये cat नहीं है, no, it is not, it is a tiger, उसके डादी ने बोला, कि ये है, tiger की तरह दिख रहा है, लेकिन किस की तरह है, tiger की, ठीक है, because, क्योंकि, it belongs to the cat family, क्योंकि ये cat family से सम्मंदित है, ठीक है, tiger की जो picture है, वो कैसे दिख रही थी, cat की तरह है, तो वो किस सम्मंदित हुआ, बिलॉंग करता है, cat family से, cat के परिभार से, उसकी जो बूच, eyes, legs, other parts of the body, looks like of the cat, but it is much bigger than the cat, cat, तो छोटे से होती है, तो ये, जो tiger है, ये उससे बहुत बड़ा होता है, अंचु, how big is it daddy, अंचु ने पूचा, daddy, ये कितना बड़ा होता है, डाड़ी ने बूला, it is about 3 meters long and 1 meter tall, ये है, 3 meter लंबा होता है, और 1 meter tall, what does it eat, अंचु ने पूचा, पापा, ये खाता क्या है, डाड़ी ये क्या खाता है, डाड़ी ने बूला, it kills animals, ये animals को मारता है, और उनका mass खाता है, eat their flesh, flesh means mass, अंचु ने पूचा, is it very powerful, क्या ये बहुत शक्तिशाली होता है, powerful means, शक्तिशाली या फिर बल्वान, तो डाड़ी ने बोला, yes, it is a powerful as the lion, where do tigers live, डाड़ी, tigers रहते का है, तो डाड़ी ने बोला, they live in the jungle, you can see them in zoo, zoo, देखा है ना, आप में zoo, चिडिया घर घुमने जाते हूं कहीं बार, तो zoo में भी सारे animals होते हैं, वहाँ पर भी आप tiger को देख सकते हैं, उसके बाद अंजुली पूछा, are there a lot of tiger in our country, हमारे देश में, country में देश, हमारे देश में बहुत सारे tiger हैं, yes, there are, in fact, our country is famous, हमारे जो country है, वो famous परसिद है tigers के लिए, the tiger is our national animal, रास्ट रिया पर्शू है, thank you daddy, अंजु ने बोला अपने डैडी को thank you, तो डैडी ने क्या बोला, you are welcome, जैसे आप किसी को thank you बोलते हैं, तो बोलते हैं, welcome, तो ऐसे ही उसके डैडी ने उसको welcome बोला, तो इस chapter में हमने क्या read किया, tiger के बारे में, जो की हमारा national animal है, आप इस chapter को अच्छे से read करेंगे, और इसके जो difficult words आपको लगते हैं, वो आप English rough notebook में, write करके देखेंगे, ठीक हैं, तो इसमें आप underline करेंगे, broad को, hung, picture, daughter, animal, family, ठीक हैं, because, powerful, flash, famous, national, इन सब words को आप underline करेंगे, और इनको rough notebook में write करके देखेंगे, और अच्छे से reading करेंगे इस chapter की, ठीक है बीटा, thank you,